मध्य युग में पश्चिमी यूरोप में कई लोकप्रिय संत हुए हैं। उनमें एक थे संत लियोनार्ड, जिनका त्योहार 6 नवंबर को माता कलीसिया मनाती है। ये फ्रांस देश के कुलीन पुरुष थे। ये सम्राट क्लोविस प्रथम के दरबारी और मित्र थे। संत रेमेजियुस से प्रभावित होकर इन्होंने ख्रिस्त धर्म को स्वीकार किया था और सम्राट क्लोविस इनके धर्म पिता थे। संत लियोनार्ड कैदियों के प्रति बहुत स्नेह रखते थे। यही कारण था कि सम्राट से निवेदन कर कई सारे कैदियों को मुक्त करा चुके थे। संत लियोनार्ड नम्र और सरल स्वभाव के व्यक्ति थे, अतः सम्राट क्लोविस इन्हें धर्माध्यक्ष बनाना चाहते थे, पर संत लियोनार्ड की अलग सोच और रुचि थी, इसलिए इस प्रस्ताव को नकार दिए। वे एक मठवासी बनकर एकांतवास में रहना चाहते थे। इस चाहत को पूरा करने के लिए वे ओलियर्स गए और वहां के मठाध्यक्ष मैक्सीमैन्यूस से मिले और उसके निर्देशन और संरक्षण में धर्म संघी बने और वहां से अधिक एकांतवास की तलाश में जंगल गए और वहीं पर एक झोपड़ी बनाकर रहने लगे। प्रार्थना द्वारा ईश्वर में लीन होकर अपना जीवन व्यतीत करते थे। एक बार फ्रांस के सम्राट शिकार खेलते हुए उसी जंगल में संत लियोनार्ड के झोपड़ी के पास पहुंचे। उसके साथ रानी भी थी। वह गर्भवती थी और उसी समय उनका प्रसव पीड़ा प्रारंभ हुआ। सुविधा के अभाव में बच्चे को जन्म देने में रानी को बहुत कष्ट हो रहा था और ऐसा लग रहा था कि रानी की मृत्यु हो जाएगी। संत लियोनार्ड ने परिस्थिति को समझा और प्रार्थना की। उसके प्रार्थना के प्रभाव से बच्चा सुरक्षित जन्म लिया और रानी को भी कुछ नहीं हुआ। सम्राट संत लियोनार्ड के प्रति बहुत कृतज्ञ हुए और अपना आभार प्रकट करते हुए उससे कहा, एक गधी पर चढ़कर आप एक रात में जितनी भूमि पर परिक्रमा कर सकोगे वह आपका हो जाएगा। उसके जीवन शैली से प्रभावित होकर उनका अनुकरण करने के लिए कई लोग संत लियोनार्ड के पास आए। इस तरह उनके साथ मिलकर एक समुदाय बना। बाद में जो निश्चित भूमि पर वह परिक्रमा करके पाया था, वहां एक मठ का निर्माण किया और वह उसका मठाध्यक्ष हुआ।
आगे चलकर वह उन्नत मठ में बदल गया, जो नोबाल, नोबलाक का मठ कहलाता था। वहीं से वह आसपास धर्म प्रचार का काम और लोगों की सेवा किया करते थे। उनकी मध्यस्थ प्रार्थना बहुत प्रभावशाली होती थी। विशेषकर वे प्रसव में पड़ी महिलाओं, कैदियों और रोगग्रस्त पशुओं के लिए प्रार्थना करते थे और वह बहुत असरदार होता था। कहा जाता है, जब वे कैदियों के लिए प्रार्थना करते तो अपने आप कैदी की बेड़ियां टूट जाती और टूटे हुए बेड़ी सहित वे संत लियोनार्ड के पास आते और वह उनको अपने प्रवचन द्वारा अच्छे व्यक्ति बनने के लिए प्रेरित करता था। उन्हें जंगल में ही जमीन देता और उन्हें साफ कर खेती बाड़ी करने के लिए कहता था। इस तरह वे नए ढंग से खुशीपूर्वक अपना जीवन यापन करते थे। अभी के समय में वह जगह संत लियोनार्ड के शहर से जाना जाता है। सन पाँच सौ उनसठ ईस्वी में संत लियोनार्ड का देहांत हुआ, पर इनकी लोकप्रियता ग्यारहवीं शताब्दी से पहले नहीं थी। बाद में यूरोपीय देशों में इसकी भक्ति बढ़ी और वहां वे एक लोकप्रिय संत बन गए। कई गिरजे घरों को इसके नाम से समर्पित किया गया। नोबलाक का गिरजाघर एक सुविख्यात तीर्थ स्थल बन गया। प्रसव पीड़ित महिलाओं और कैदियों के लिए संत लियोनार्ड से खास प्रार्थना की जाती है। संत लियोनार्ड का जीवन हमें सिखाता है कि बड़े अधिकारियों के साथ का संबंध और उनसे मिलने वाला लाभ को सार्वजनिक कल्याण के लिए करना चाहिए। पद और प्रतिष्ठा का भूखा ना होकर ईश्वर साधना को अधिक महत्व देना चाहिए। क्या हम भगवान के लिए सांसारिक लाभ को त्यागने के लिए तैयार होंगे? संत लियोनार्ड आज हमारे लिए ये बड़ी चुनौती देते हैं।